बच्चों में हार्ट अटैक। जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना, छोटे बच्चों में हार्ट अटैक का खतरा बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है। अगर आपने न्यूज़ में देखा हो तो रिसेंटली मुंबई के एक हॉस्पिटल में एक 9 साल की बच्ची को एडमिट किया गया क्योंकि उसको हार्ट अटैक आया था। उस छोटी सी बच्ची की बाईपास सर्जरी करनी पड़ी और सामने आई पांच बड़ी वजह। ये पांचों वजह सुन के आप चौंक जाएंगे और यही है आज के वीडियो का टॉपिक, जहां हम डिस्कस करने वाले हैं पांच ऐसे रीज़न जो कि हमारे बच्चे को इस हार्ट अटैक की प्रॉब्लम की तरफ लगातार धकेलते चले जा रहे हैं। Welcome back to 3D health, my name is Shrinkhla Sharma और आज का जो टॉपिक है बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जहां पे हम ऐसी पांच वजह के बारे में डिस्कस करने वाले हैं जो कि हमारे बच्चों के लिए बहुत खतरनाक हो। सो बात कर लेते हैं सबसे बड़ी और पहली वजह जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो कि आजकल के बच्चों में सबसे ज़्यादा देखी जाती है। दोस्तों, नींद की कमी। आजकल के बच्चे टीवी है, जो भी उनके कार्टून्स हैं या फिर और भी जो भी चीज़ें हैं उनमें इतना बिजी हो जाते हैं कि उनकी नींद पूरी नहीं हो पाती और सोने में उनको वही 10, 11, 12 बज जाते हैं। और मॉर्निंग में क्योंकि उनका स्कूल है, हम चाहें तो भी उनको सोने नहीं देते, हम उन्हें मॉर्निंग में उठा देते हैं क्योंकि उनको स्कूल टाइमली पहुंचना बहुत ज़रूरी होता है। सो ऐसे में क्या होता है, बच्चों की नींद पूरी नहीं हो रही है और अगर ये रोज़ होगा, अगर ये लगातार होगा, अगर नींद बच्चों की लगातार पूरी नहीं होगी तो ये ना सिर्फ बच्चे के फिजिकल हेल्थ को बल्कि उसकी मेंटल हेल्थ को भी बहुत बुरी तरीके से अफेक्ट करने वाली है। सो बहुत ध्यान रखना होगा हमें, बच्चों की नींद पूरी होना बहुत ज़रूरी है। दूसरी बड़ी वजह जो कि हम सबको पता है, बच्चों में बढ़ता मोटापा इसका एक बहुत बड़ा रीज़न है। अब बच्चों में मोटापे के बहुत सारे रीज़न हो सकते हैं, उनको हम बहुत इजीली घर पे सॉल्व भी कर सकते हैं, जो कि हमने एक वीडियो में ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है। अगर आपने चेकआउट नहीं किया तो आप जाके ज़रूर चेकआउट कर लें। सो, बच्चों में मोटापा हमें नहीं बढ़ने देना है। और इसकी तीसरी सबसे बड़ी वजह हमारे बच्चों की डाइट। हमारे बच्चों की डाइट में से लगातार जो हेल्दी चीज़ें हैं वो कट होती जा रही हैं, आउट होती जा रही हैं, बाहर होती जा रही हैं थाली से। और जो चीज़ें एक्चुअल में उसके लिए काफ़ी डेंजरस हैं, बिल्कुल भी हेल्दी नहीं है, सो सारी अनहेल्दी चीज़ें वो उसकी प्लेट में धीरे धीरे आती जा रही हैं। यानी कि हमारे बच्चे की प्लेट से हेल्दी चीज़ें निकलती जा रही हैं और अनहेल्दी यानी कि जंक फूड, फास्ट फूड उसको रिप्लेस करता जा रहा है। अब ये दो चीज़ें हो रही हैं। पहली चीज़, बच्चे की डाइट से जो भी हेल्दी चीज़ें हैं वो दूर होती जा रही है, यानी कि बच्चे को जो पोषण है वो नहीं मिल पा रहा है। इससे क्या होगा, बच्चे की ग्रोथ नहीं होगी। बच्चे की प्रॉपर ग्रोथ और डेवलपमेंट के लिए जो उसको न्यूट्रिएंट्स चाहिए, जिस क्वांटिटी में चाहिए, वो उसको नहीं मिल पा रहे हैं। और उसके साथ साथ एक और चीज़ हो रही है जो कि उसके लिए बहुत ज़्यादा डेंजरस हो सकती है, वो है लगातार बच्चों में जो क्रेज़ है वो बढ़ता जा रहा है जंक फ़ूड के लिए। जंक फ़ूड जो कि हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए बिल्कुल भी अच्छे नहीं है, वो उसको लगातार डैमेज करते जा रहे हैं और कहीं ना कहीं हमारे ब्रेन को भी बहुत बुरी तरीके से अफेक्ट करते हैं। और इसका चौथा सबसे बड़ा रीज़न, बच्चों में लगातार फिजिकल एक्टिविटीज़ कम होती जा रही है और उसका सबसे बड़ा रीज़न है बच्चों का डेली रूटीन। बच्चे मॉर्निंग में उठते हैं, स्कूल चले जाते हैं, स्कूल से आते हैं, कुछ खाते हैं पीते हैं, थोड़ा सा रेस्ट करते हैं और ट्यूशन चले जाते हैं। ट्यूशन से आते हैं, अपने स्कूल का थोड़ा सा होमवर्क है वो करते हैं, फिर ट्यूशन का कुछ अगर होमवर्क है तो वो करते हैं, थोड़ा सा टीवी देखी और बच्चे सोने चले जाते हैं क्योंकि अगेन उन्हें सुबह जल्दी उठना है। अब इसमें क्या हो रहा है, बच्चों को खेलने के लिए टाइम ही नहीं मिलता है क्योंकि बच्चों के ऊपर लोड इतना ज़्यादा है, पढ़ाई सिलेबस इतना ज़्यादा है कि बच्चे उसको कवर करते करते कवर करते करते इतना ज़्यादा थक जाते हैं कि ना तो उनके पास खेलने का टाइम होता है, ना ही उनके पास खेलने का स्टेमिना होता है, ना ही उनके पास खेलने की एनर्जी होती है। अब बात कर लेते हैं लास्ट और पांचवें रीज़न की, वो है दोस्तों मेंटल प्रेशर। बच्चों के ऊपर आज के टाइम में इतना ज़्यादा मेंटल प्रेशर है कि उससे क्या हो रहा है, बच्चे का सेल्फ स्टीम कम होता जा रहा है, बच्चे का कॉन्फिडेंस लगातार डाउन होता जा रहा है, बच्चे की जो हिम्मत थी, जो करेज था, जो इनिशिएटिव लेने की जो उसकी प्रकृति थी, जो उसका नेचर था, उसकी जो लीडरशिप क्वालिटी थी, उसका जो कॉन्फिडेंस था, सब धीरे धीरे ख़त्म होता जा रहा है। क्योंकि बच्चे के ऊपर टीचर्स की तरफ से एक लोड होता है कि आपको होमवर्क टाइमली कंप्लीट करना है, उसके ऊपर से हम पेरेंट्स की उम्मीदें कि बच्चे को फर्स्ट आना है, सेकंड आना है, 99% परसेंटेज लेके आना है, अगर एक भी नंबर कट जाता है तो हम पेरेंट्स उसकी क्लास लगा देते हैं। अब आप सोच के देखिए कि बच्चे के ऊपर कितना प्रेशर है, स्कूल से प्रेशर है, टीचर्स की तरफ से, फ्रेंड्स की तरफ से, प्रिंसिपल की तरफ से, हम पेरेंट्स की तरफ से, सोसाइटी की तरफ से। हम बच्चे को अच्छा बनाना चाहते हैं, एक आइडियल बच्चा बनाना चाहते हैं, एक अच्छा बच्चा, गुड बॉय गुड गर्ल की इमेज में डालना चाहते हैं, एक पढ़ाकू बच्चा बनाना चाहते हैं। अब आप सोच सकते हैं एक छोटे से बच्चे के लिए क्या ये सारी चीज़ें पॉसिबल हैं? सो ये चीज़ें क्या कर रही हैं, बच्चे को ना सिर्फ फिजिकली बल्कि मेंटली भी काफ़ी बुरी तरीके से अफेक्ट कर रही हैं। और इससे क्या हो रहा है, बच्चे का मोरल डाउन हो रहा है। सो, दोस्तों ये पांच कारण जिनके बारे में हमें पता है कि इनके पीछे रूट कॉज क्या है और इनको हम कैसे ख़त्म कर सकते हैं, ये चीज़ें एटलीस्ट हम आज से ही शुरू कर दें ताकि हमारे बच्चों के ऊपर थोड़ा सा लोड कम हो, थोड़ा सा प्रेशर कम हो, बच्चों की हेल्थ अच्छी हो, बच्चे ठीक से खेल पाएँ और ठीक से सो पाएँ। I hope दोस्तों आपको इन्फॉर्मेशन यूजफुल लगी हो। अगर लगी है तो प्लीज़ इसे लाइक करें और कमेंट में जाके अपनी राय ज़रूर बताएं कि आपका इस टॉपिक के बारे में क्या सोचना है। मिलते हैं ऐसी किसी और वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care, stay healthy and stay happy. Thank you so much.